बोलो NEEB KARORibaba महाराज की जय, परम पूज्य सिद्धि माँ की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। मित्रों, मैं डॉक्टर उमेश बाजपेयी उपस्थित हूँ आपके समक्ष बाबा महाराज की अद्भुत गाथाओं का वर्णन करने के लिए। आज की गाथा में मैं आपको सुनाने वाला हूं, हमने आपको एक पिछले वीडियो में बताया था कि कैसे मैनपुरी के वर्मा परिवार ने, जिनकी बेटी थी शांति देवी, वकील साहब, बाबा महाराज ने उनके साथ लीला की थी, बिटिया को ठीक किया था। वही है, उसी का अगला हिस्सा है आज की लीला में। ये बात है कि जब वकील साहब की बिटिया सयानी हो गई, विवाह लायक हो गई, तो बाबा महाराज ने स्वयं वकील साहब को सलाह दे करके, और एक लड़का था वर्मा परिवार का ही, वीरेंद्र, उसके साथ शांति देवी का विवाह करवा दिया। अब प्रभु की लीला देखिए कि शांति देवी मंगली थी, और ज्योतिष में कहा जाता है कि जो मंगली कन्या है तो मंगली वर भी होना चाहिए। लेकिन बाबा महाराज ने ऐसा नहीं किया। बाबा महाराज ने वीरेंद्र जी के साथ विवाह करा दिया और वीरेंद्र जी मंगली नहीं थे। लेकिन थोड़े समय के बाद पता चला कि वीरेंद्र जी की कुंडली में भी कुछ दोष है। वो दोष क्या था कि वीरेंद्र जी को जल में डूब करके अकाल मृत्यु का खतरा था। अब एक मंगली और दूसरा जो है अकाल मृत्यु का खतरा, बड़े परेशान। वीरेंद्र के परिवार के लोग भी परेशान और शांति के परिवार के लोग भी परेशान कि इकलौती एक लड़की है, दामाद है, पता नहीं क्या होगा। सब डर के साए में जीते थे। बाबा महाराज को ये बात पता थी, लेकिन सब जानते थे कि जिसने कराया वो जाने, अब प्रभु ने कराया तो वही जाने, उन्हीं की जिम्मेदारी, अब उनकी लीलाधर की तो लीला है। तो उन्होंने, बाबा महाराज ने एक दिन क्या किया, आए घर पर और कहा जाओ तुम सब लोग गंगा स्नान कराओ। गंगा माता को तो माँ तो, तो माँ थी उनकी, तो गंगा माता के स्नान करने के लिए बाबा महाराज ने सबको प्रोत्साहित किया और स्वयं भी पहुंच गए साथ साथ। सब लोग गए गंगा स्नान करने। अब वहां चूंकि वो वीरेंद्र जी, सबको पता था कि पानी में डूब के मरने का खतरा है, तो ऐसे में वो गंगा जी में क्यों फांदेंगे, वो किनारे बैठ करके नहाने लगे। लेकिन पीछे से प्रभु ने धक्का दे दिया। जब धक्का दिया तो वीरेंद्र जी गहरे पानी में चले गए। अब जब गहरे पानी में चले गए तो तैरना तो जानते नहीं थे, वो डूबने लगे। एकदम से हाहाकार मच गया। वीरेंद्र जी की पत्नी मतलब शांति देवी, परिवार के लोग सब एकदम से चिल्लाने लगे, रोने लगे। लेकिन पवन पुत्र हनुमान बाबा महाराज गंगा नदी में फांद गए, फांद गए और फांद करके वीरेंद्र जी को तैर करके उठा लाए।
और उठा करके उनको किनारे पे बिठाया और उल्टा लिटा करके उनका पानी निकाला और पानी निकाल करके उनको होश में ला दिया। अब वीरेंद्र जी होश में आ गए। अब बाबा महाराज कहते हैं कि लो ले जाओ इसको, आज के बाद से इसके डूबने का खतरा खत्म, आप लोग परेशान हो, लो आज के बाद से अब इसको कुछ नहीं होगा, जहां मन आए वहां नहाए, जहां मन आए वहां जाए। तो ऐसे करके प्रभु ने उसकी अल्प को भी टाल दिया। यह है अद्भुत लीला प्रभु की कि कोई भी ऐसा कार्य नहीं है जिसे बाबा महाराज नहीं कर सकते, बस आप भरोसा रखें। तो ऐसे करके बाबा महाराज ने न केवल शांति के जीवन को दान किया था, बल्कि उसके पति के जीवन को भी उन्होंने बचाया। ऐसे थे हमारे बाबा जी और ऐसे हैं हमारे बाबा जी, कहीं नहीं गए हैं, हम सबके साथ हैं। मानव देह लीला करते करते आज वो हम सबके बीच में है। तो आपको आज की ये बाबा महाराज की अलौकिक कथा कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में जाकर के आप अवश्य बताएं। और आज की कथा को हम यहीं विराम देते हैं। बोलो NEEB KARORibaba महाराज की जय, परम पूज्य सिद्धि माँ की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय।